कक्षा दस के छात्रों के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 के सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है दोस्तों, वो इस वीडियो में लेके आ चुके हैं। तो फटाफट से दोस्तों आप वीडियो को देख लीजिए, सारे प्रश्नों को याद कर लीजिए कौन कौन से आपके प्रश्न एग्जाम में आ रहे हैं। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट हो कि दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी पेपर को पढ़ सके। बाकी आप अपना कोई भी कमेंट है मुझे कमेंट कर सकते हैं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि भारत में पहली कपास की मिल है वो कहाँ पे लगी थी, ये प्रश्न आपको पूछा गया है। हिंद स्वराज पुस्तक के जो है वो किसके द्वारा लिखी गई थी, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर हो जाएगा ए। इसके बाद देखिए ग्राम पंचायत का जो मुखिया होता है वो कौन होता है, तो ये तो आप सभी जानते हैं, सरपंच होता है। नेक्स्ट देखिए साथियों, यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि भारत में मुद्रा जारी कौन करता है। तो दोस्तों भारत में मुद्रा जारी करने का जो काम है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, यानी कि आरबीआई। ठीक है, जो पहला ऑप्शन है आपका सही आंसर हो जाएगा। भारत में मुद्रा का मतलब हो गया जो नोटों का छपाई का कार्य करता है, नोट छाप के आ, मतलब मार्केट में लॉन्च करता है, वो कौन करता है, आरबीआई करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, द्वितीय क्षेत्र में संबंधित कार्य है। दोस्तों प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, द्वितीय क्षेत्र से, प्राथमिक क्षेत्र से और तृतीय क्षेत्र से ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे। यहाँ पे देखिए द्वितीय क्षेत्र से संबंधित पूछा गया है, तो कृषि जो है वो तो आपका प्राथमिक क्षेत्र में आ जाता है आपका यहाँ पे, ठीक है। जो कृषि है वो तो आपका किस में आ जाएगा, प्राथमिक में आ जाएगा। लोक सेवा, लोक सेवा, उद्योग और परिवहन, तो यहाँ पे द्वितीय क्षेत्र से संबंधित आपको पूछा गया है, तो द्वितीय क्षेत्र में आपके उद्योग वगैरह आ जाते हैं। स्थानांतर कृषि का दूसरा नाम बताइए, तो स्थानांतरित कृषि का दूसरा नाम क्या है, उसको हम बोलते हैं झूमिंग कृषि। खरीफ की फसलों का युग्म कौन सा है, तो दोस्तों ये प्रश्न आपका कक्षा नौवीं और दसवीं दोनों में पूछा जा रहा है। खरीफ की फसल, रबी की फसल, तो यहाँ पे खरीफ की फसल कौन कौन सी है, तो दोस्तों खरीफ की फसल कौन सी यहाँ पे देखो आपको बताता हूँ। देखिए बाजरा और ग्वार, बाजरा और ग्वार अभी काटा गया था, ठीक है। गेहूं जो तो अभी बोया गया है, तो ये तो क्या आपकी रबी की फसल है। चना और ये भी रबी की फसल है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है खरीफ की फसल, तो खरीफ की फसल में दोस्तों आपका कौन सा जाएगा, जो मोटे अनाज वगैरह होते हैं ना, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा। इसके बाद देखिए अनवीनीकरण जल ऊर्जा का स्रोत कौन सा है। दोस्तों दो होते हैं, एक तो नवीनीकरण और एक अनवीनीकरण। नवीनीकरण मतलब उसको वापस से रिफाइंड कर सकते हैं। अब जैसे जल है, जल को घुमा घुमा के आप काम में लिया जाए, ठीक है। कोयला है, कोयले को काम ले सकते हैं आप। इसके बाद देखिए अनवीनीकरण, तो यहाँ पे अनवीनीकरण का आपको सोर्स देना है। चिपको आंदोलन किसके लिए चलाया गया था, तो दोस्तों ये तो सभी को पता है कि चिपको आंदोलन है वो वृक्षों के लिए चलाया गया था। सबसे पहले आपको पढ़ा होगा खेजड़ी, ठीक है, जो खेजड़ी वृक्ष है उसके लिए चलाया गया था, और ये कहाँ पे चलाया गया था, जोधपुर में चलाया गया था, ठीक है। तो दोस्तों आप पूरा वीडियो देखिए एंड तक, आपको सभी प्रश्नों के आंसर दिए जाएंगे। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक करें।
नेक्स्ट आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे भारत में प्रच्छन्न यानी छिपी हुई बेरोजगारी सर्वाधिक है। तो दोस्तों छिपी हुई जो बेरोजगारी होती है वो कृषि में होती है, ठीक है। ये पता नहीं लगता कि आदमी बेरोजगार है या नहीं। मान लीजिए कोई कृषि कर रहा है तो उसकी फसल खराब भी हो सकती है, ठीक है। वो चार महीने काम करता है तब जाके उसकी फसल चार महीने बाद आएगी आपकी, फिर पता लगता है। तो वो एक प्रकार से छिपी हुई बेरोजगारी होती है। उद्योग धंधों में तो आप रोज़ काम में जाते हैं, व्यापार में भी रोज़ जाते हैं, सेवा के क्षेत्र में भी रोज़ होता है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत है वो कब हुई थी? तो दोस्तों भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत है वो कब हुई थी ये आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो लगभग ये या ये दोनों में से होगा आंसर आपका। इसके बाद देखिए भारत के कुल कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र पर वन है? तो दोस्तों कुल भौगोलिक क्षेत्रफल पर वन है, ये आपको बताना है कितने पे है। मानव विकास रिपोर्ट देशों की तुलना शैक्षिक स्तर, स्वास्थ्य स्थिति और किसके आधार पर कर रहा है। गांधी जी के द्वारा 1942 में जो आंदोलन चलाया गया था वो कौन सा है? तो दोस्तों गांधी जी के द्वारा नहीं चलाया गया था, सभी उसमें मतलब पर्टिकुलर कोई भी शामिल नहीं था, लेकिन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन है वो चलाया गया था। इसके बाद देखिए कृषि एवं मत्स्य अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो दोस्तों ये आते हैं आपके प्राथमिक, ठीक है, कौन से आते हैं आपके प्राथमिक क्षेत्र में आएंगे। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, खालिस्तान आपको महिला एवं पुरुषों के सम्मान, अधिकार एवं अवसरों में विश्वास करता है, ठीक है, तो कौन करता है? भारतीय वन्यजीवी संरक्षण अधिनियम वो कब पारित किया गया था? तो दोस्तों ये ऊपर जो पूछा गया है वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे ये पहले भी मैंने एक वीडियो में बता रखा है, सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अलग अलग जो जिलों में पेपर आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए उदारवाद क्या होता है, पूना पैक्ट समझौता किसके बीच हुआ था, तो आपको पता है कि गांधी जी के बीच में हुआ था आपका, ठीक है, और अंबेडकर जी के बीच में हुआ था। अमेरिका की खोज किसने की थी, संसाधन किसे कहते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, प्रति व्यक्ति आय से आप क्या समझते हैं, तृतीय क्षेत्र से आप क्या समझते हैं। तृतीय क्षेत्र में जैसे अभी मैंने बताया था आपका जो सेवा का क्षेत्र होता है उसको तृतीय क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय का मतलब हो गया जो कि देश में प्रति व्यक्ति जो रोजगार के माध्यम से कमाता है, ठीक है, और जिसमें वो टैक्स भी देता है। इसके बाद देखिए उपभोक्ता अधिनियम कब पारित हुआ था। उपभोक्ता अधिनियम ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत और दूसरे अगैर, दोनों याद करने हैं आपको, ठीक है, गैर और परंपरागत। श्रीलंका में किन देशों के समुदाय के संघर्ष ज़्यादा चल रहा है, ठीक है, तो ये सारे प्रश्न दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे संघीय शासन व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। संघीय मतलब जो केंद्र के माध्यम से शासन होता है उसको संघीय बोलते हैं, संघ में, है ना। रोलेट एक्ट क्या था? तो दोस्तों रोलेट एक्ट 1919 का जो एक्ट था आपको पता है, आपने पढ़ रखा है, उसमें किसी भी भारतीयों को मतलब बिना किसी कारण ही उनको जेल में डाला जा सकता था, अनिश्चित काल के लिए डाला जा सकता था, ठीक है। ये इससे इनके विरोध थे उस समय, ठीक है। और इसमें दोस्तों किसी भी यहाँ पे जो कानून बने थे उसमें कि कोई भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया था, तो ये जो बातें आप लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए मुद्रण क्रांति में विश्व में क्या बदलाव आए हैं, जैव विविधता किसे कहते हैं, ठीक है, जैव विविधता। इसके बाद देखिए शासन की शक्तियों का बंटवारा, तो ये सारे प्रश्न आपको देख लेने दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रहा हूँ, इनको आप जरूर याद कर लेना।
इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे खादर और बांगर में क्या अंतर है, ठीक है। और नेपोलियन संहिता की विशेषता बताइए, अपने तर्कों से सिद्ध कीजिए कि स्वयं सहायता समूह ग्रामीण क्षेत्रों के गरीबों को संगठित करने में मदद करता है। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी जी की महत्वपूर्ण भूमिका क्या थी, गांधी जी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन का वर्णन कीजिए, ठीक है। भारत के प्रमुख खाद्य फसलों के बारे में बताइए। तो ये दोस्तों आपको बताना है। साथ ही मानचित्र में दोस्तों रावतभाटा, तलचर, अजमेर, गया और मोरबी ये आपको अंकित करना है राजस्थान में। तो ये प्रश्न पत्र दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से मैंने आपको बता दिया कौन कौन से प्रश्न आप पढ़ लीजिए। काफ़ी सारे प्रश्न रिपीट है सभी जिलों में।